नमस्कार दोस्तों, इंडियन रेल मुसाफिर चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है संपुन करांती एक्सप्रेस के बारे में जो की नई दिली से राजदिन नगट टर्मिनल पटना के बीच में चलती है इसे आम लोगों की राजदिन वी एक्सप्रेस भी कहा जाता है तो चैनल को सब्सक्राइब जुरू करें और बेल आइकन जुरू टुमाएं ताकि आपको लेटेस वीडियो की नटिफिकेशन मिलती रहे आज की जो ट्रेन जनकारी है वो है संपुन करांति एक्सप्रेस के बारे में जिसे आम लोगों की राजदिन एक्सप्रेस भी का आ जाता है और यह जो ट्रेन है नई दिली से राजदिन नगट टर्मिनल पटना को जोड़ती है और डेली ट्रेन है हफ़ते के सातों दिन चलती है अब यह जो ट्रेन है नई अपडेटेड टिकेट किराए और टाइम ड्योगों के साथ चल रही है तो सबी चीजों को इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे संपून करांथी एक्सप्रस का जो ट्रेन नंबर है वो है बारा हजार तीन सो चरन में यह नई दिली से रोज़ाना चलती है और नई दिली से राज़न नगट टर्मिनल की जो दूरी है तेरा गेंटे 45 मिनट में कवर करती है और इसके तक्रीवन 6 स्टेशन्स है एक हजार एक किलोमेटर का डिसेंट जो है कवर करती है एवरेस पीड जो है इस रूट पे वो है 73 किलोमेटर पर आवर सुपर फास्ट टाइब की ट्रेइन है इस्ट सेंटर रेल बी डिवीजन जो है अपरेट करता है और लेश्बी कोचिस वाली ट्रेइन है वैब 7 इंजन के साथ इसे चलाया जाता है अगर रूट महप के बारें बात करें तो यह नई दिली से स्टार्ट होती है बाद में उत्रबर्देश में उत्तर परदेश के कानपुर, मिद्जा पूर और पंडे दीन दियाल उपाध्या जंक्शन को कबर करती है फिर बिहार में यह ट्रें जो है पटना जंक्शन में प पटना तक का बताऊंगा बाकि आप अपडेट रॉट सभी क्राओं जो है railway की वैब साइट या टिकट गॉंटर पर जाकर जरू कंफर्म पर्म करें वहां से आपको सही करा जो है confirm होँ इसमें वैसे 1st AC, 2nd AC, 3rd AC, 3rd AC, 3rd AC, economy, slipper class और जनल डिपे हैं फास्ट एसी का नई दिली से राजिद नगट टर्मिनल तक जो टोटल किरा है वो है 325 रुपए जिसमें 384 रुपए तो बेस फेर है वो है 1940 रुपए जिसमें 1752 रुपए तो बेस फेर है, Reservation Charge 50 रुपए है, Super Fast Charge 45 रुपए है, GST Charge 93 रुपए है, टोटल किरा है, 1940 रुपए बनता है, 2nd AC का, नई दिली से राजिन दुर्ग टरमिनल तक का, 3rd AC का, नॉर्मल का किरा है, 1365 रुपए है, जिसमें 1215 रुपए तो बेस फेर है, Reservation Charge 40 रुपए है, Super Fast Charge 45 रुपए है, GST Charge 65 रुपए है, टोटल किरा है, 1365 रुपए बनता है, यह अफडेटेड और सही किरा है, फिर भी आप Railway की वेबसेट पर जाके जुरूर चट करें, स्लिपर क्लास का जो टोटल किरा है, वो है 520 रुपए, जिसमें 470 रुपए तो बेस फेर है, रिजर्विशन चार्ज 20 रुपए है, 30 रुपए सुपर फास्ट चार्ज शामिल है, टोटल किरा है, 520 रुपए बनता है, यह अफडेटेड और सही किरा है, फिर भी आप Railway की वेबसेट पर जाके जुरूर चट करें, तो अगर बात करें, जर्णल डिबो के बारे में, तो जर्णल डिबो के तक्रीबन 3 कोच है, तो जर्णल डिबो में अगर आपने जाना है, तो आपको जर्णल टिकट लेके जाना होगा, तो चलिए दोसों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आगे बात करते हैं नई दिली से पटना बिहार तक चलने वाली संपून करांती एक्सप्रस के टाइम ट्यूबल के बारे में और जान लेते हैं नई दिली से राजने अगर टर्मिनल तक कौन कौन से स्टेशन आते है यह जो ट्रेन है संपून करांती एक्सप्रस इसे आम लोगों की राजधानी एक्सप्रस भी कहा जाता है क्योंकि इसमें स्लिपर और जर्नल डिपे में है और राजधानी की तरह ही जाती है बिल्कुल स्पीड और टाइम बहुत कम लेती है नई दिली से चलने के बात करें तो हर रोज शाम के पांच बच के तीस मिनट पे ये 16 नंबर प्लाटफॉम से रवाना होती है और 13 घंटे 45 मिनट का समय लगाती है राजध नगट टर्मिनल पटना तक पहुंचने के लिए जो दूसरा स्टेशन है वो है कानपूर सेंपरल उत्रपरदेश यहां पर ट्रेन कोड़ है CNB इसके बाद ये ट्रेन जो है उत्तरपरदेश के मिर्जापुर रेल विस्टेशन पे पहुंचती है सुबा रात के एक बच के 43 मिनट पे और एक बच के 45 मिनट पे वहां सिर्वान हो जाती है दो मिनट का स्टॉप है दो नंबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेन ज होती है कि इसके बाद स्लेज़ हो है वह पंडि दीनडियल पाध्य जंक्शन में पहुंचती है यहां पर ट्रेंज है राट के 3 बच के 18 मिनट पे पहुंचती यह तीन जो प्लैट्फॉर्मप पर आके ट्रेंज रुपती है इसके बाद यह उत्र प्रदेश से बिहार स्ट्रेट में एंटर करती है बिहार के पहले और इस ट्रेंच के साइकला स्टेशन पतना जंक्शन में सुबचे बचके 35 मिनट पर पहुंचती है और 6 बचके 45 मिनट पर वहां से इसके बाद नई दिली से राजिन नगट टर्मिनल तक चले वाली संपून करांती एक्सप्रस ट्रेन जो है वो अपने आखरी स्टेशन राजिन नगट ट्रमिनल पटना बिहार में सुबह साथ बचके पंदरा मिनट पे पहुंचती है और दो नंबर प्लैटफॉर्म पे जाक अगर आप चाहते हैं कि आपकी फेवरेट ट्रेन या किसी फेवरेट ट्रेन रूट पर मैं वीडियो मनाओ तो कमेंट करके जरूब बताएं मैं वीडियो मनाने की पूरी कोशिक करूँगा और साथ में अगर आप नहे हैं या अगर अभी तक आपनी चैनल को करें और बेल आइकन जुरूर दबाए ताकि आपको लेटस वीडियो की नोडिफिकेशन मिलती रहे धन्यवाद